रामाय राम भद्राय राम चंद्राय वेद से रगुनाथाय नाथाय सीताय पतिय नमः स्री राम लला भगवान के भारत माता के सर्यू माता के जै जै सीता राम राम चंद्राय राम के आज के सकारिक्रम के मुख्यतिते दुनिया के सबसे लोकप्रिय राजनेता भारत के माने प्रधान मंत्री आधनिया सी नरेंद्र मोधी जे रास्तिय स्वयम सिवक संके मान्य सरसंग चालक सरदे डॉक्टर मोहन भागवजे प्रदेश की मान्य राज्यपाल सिमती आनंदी वेन पतेल जे सिराम जन्भूमी तीर्त छेतर न्यास के अध्यक्स पूज्य महांत निर्त गोपाल दास जी सिराम जन्भूमी तीर्त छेतर न्यास के कोशा अध्यक्स पूज्य स्वामी गोविंद देवगिरी जी महा सचीव सम्मानेशी चंपत राय जी देश के कोने कोने से यहां पर पधारे पूज्य संतजन अपने अपने छेत्र के नेत्रुत्त देने वाले सभी उपस्तित महानुभाव रामत्सो के इस पावन पर्व के उसर पर आधनिय प्रधानमंत्री जी का मैं आप सबकी ओर से हिर्दै से स्वागत करता हूँ अविनन्दन करता हूँ इस उसर पर पधारे राश्तिय स्यम स्यवक संग के सरसंग चालक आधनिय डॉक्टर मोहन भागवाज जी का अन्य समागत अतितियों और महानुभावों का मैं हिर्दै से स्वागत करता हूँ अविनन्दन करता हूँ प्रवुरामलला के भव्य दिव्य और नभ्य धामे बजार बिराजने की आप सभी को कोटी कोटी बधाई पांच सो वर्सों के लंबे अंतराल के उप्रांथ आज के इस चर्चिर प्रतिक्षित मौके पर अंतर मन में भावने कुछ ऐसी है क्योंने ब्यक्त करने के लिए सब्द नहीं मिलना है मन भावुक है भाविबोर है भावविवल है निश्चित रूप से आप सब भी ऐसा मैसूस कर रहे होंगे आज सेत्यासिक और त्यंत पावन अस्वर पर भारत का हर नगर हर ग्राम अयोध्याधाम है हर मार्ग से राम जनभूमि की ओर आरा है हर मन में राम नाम है हर आँख हर्स और संतोस के आँसू से भीगा है हर जिवा राम राम जप रही है रोम रोम में राम रमे है पुरा राष्ट राम में है ऐसा लगता है हम त्रेता युग में आ गये हैं आज रगुननदन, रागो, रामलला हमारे हिर्दय के भावों से भरे संकल्प सुरूप सिंगहासन पर विराज रहे हैं आज हर रामभक्त के हिर्दय में प्रसनता है, गर्व है और संतोज के भाव हैं आखिर भारत को इसी दिन की तो प्रतिक्सा थी, भाव विभोर कर देने वाली इस दिन की प्रतिक्सा में लगभग पांच सताब्दि बतीत हो गई दर्जनों पीडियां अधुरी कामला लिए इस धराधाम से साकेत धाम में लीन हो गई किन्तों प्रतिक्सा और संगर्स का करम सतत जारी रहा सिराम जनभू में संभुत्व विश्व में पहला ऐसा नूठा प्रकंडर होगा जिसमें किसी राष्ट के बहुत संक्यक समाज ने अपने ही देश में अपने अराध्य की जनमस्थली पर मंदिर निर्मान के लिए इतने वर्सों तक और इतने अस्तरों पर लड़ाई लड़ी हो संतों, सन्यासियों, पुजारियों, नागाओं, निहुंगों, बुद्धी जीवियों, राजनेताओं, जन्जातियों, सहीद समाज के हर वर्गने जाति पाति, विचार दर्सन, उपासना पद्धति से उपर उठकर के, रामकाज के लिए स्वयम को सर्ग किया अंततह वासुप आउसर आ ही गया, जब कोटी कोटी, आस्तावानों के त्याग और तब को पूर्टा प्राप्त हो रही है आज आत्मा प्रफुलित है, इस बात से कि मंदिर वही बना है, जहां बनाने का संकल्प लिया था संकल्प और साधना की सिद्धि के लिए, हमारी प्रतिक्सा की इस समाप्ति के लिए और संकल्प की पूर्टा के लिए, आधनिये प्रधान मंत्री से नरेंदर मोधी जी का हिरदै से आभार और अभिनंदन माने प्रधान मंत्री जी, 2014 मैं आपके आगमन के साथ ही भारतिय जन्मानस कह उठा था कि मोरे जिय भरोस दिड़ सोई, मिलही राम सगुन सुब होई कि अभी गर्वग्रय में बैदिक विधी स्विधान से राम लला के बाल विग्रह के प्राण प्रतिष्टा को हम सब साक्सी बने हैं और लौकिक छवी है हमारे प्रभु की बिलकुल वेसे ही जैसे तुलसी दास जी ने कहा कि नवा कंज लोचन, कंज मुख कर कंज पद कंजारुनम धन्य है वस सिल्पी जिसने हमारे मन में बसे राम की स्चवी को मूर्त रूप प्रदान किया है विचारों और भावनाओं की बिलता के बीच मुझे पूजय संतों और अपनी गुरु परंपरा का पुर्णे स्मरन हो रहा है आज उनकी आत्मा को असीम संतों सरानंद के अन्भूति हो रही होगी जिन परंपराओं की पीडियां सिराम जन्भू में अपनी आहुति दे चुकी है उनकी पावन इस मृतियों को मैं यहां पर कोटी कोटी नमन करता हूँ सिराम जन्भू में महायग्यन केवल सनातनास्ता और विश्वास की परिक्सा का काल रहा बलके संपूर्ण भारत को एकात्मता के सूत्र में बांधने के लिए राष्ट की सामिक चेतना जाग्रण के धे में भी सफल सिद्धु हुआ है सदियों के बाद भारत में हो रहे इस चिर प्रतिक्सित नौ विवान को देख अयोध्या समेथ पूरा भारत का वर्तमान आनंदित हो उठा है भाग्यवान है हमारी पीड़ी जो इस राम काज के साक्सी बन रहे है और उससे भी बड़भागी हैं वो जिन्होंने सर्वस्व इस राम काज के लिए समर्पित किया है और करते चले जा रहे हैं जिस अयोध्या को आउनी की अमरावती और धर्ती का वेकुंड कहा गया वो सद्यों तक अब सिप्त थी उपेक्सित रही सुन्योजित क्रिस्कार जेलती रही अपनी ही भूमी पर सनातनास्ता पदलिध होती रही चोटिल होती रही किंतुराम का जीवन हमें सैयम की सिक्सा देता है और भारतिय समाज ने सैयम बनाई रखा लेकिन हर एक दिन के अंकल्प और भी दिड़ होता गया और आज देखे पुरी दुनिया अयोध्या के वैभव को निभार रही है हर कोई अयोध्या आने कौतुर है आज अयोध्या में त्रेता युगीन वैभव उतर आया है दिख रहा है यह धर्मनगरीव